बांगलादेश में अब भी देश में हिंसा का दौर खत्म नहीं हुआ है। बांगलादेश में दक्ता पलट के 72 घंटे बाद अंतरीम सरकार बनी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल क्या आप हिंदू सुरक्षित होंगे। नोबल पुरसकार विजेता मुहम्मद योनुस के नेत्रे तुमें नई सरकार ने कमान समभाले। लेकिन सबार फेर भई क्या आप हिंदूओं पर हमले रुकेंगे। पेशे से अर्थ शास्त्री मुहम्मद योनुस ने अंतरिम सरकार की कमान तो समहल ली। लेकिन बांगलादेश के प्रमुख का ये पद काटो भरेताज से कम नहीं है क्योंकि शेख हसीना के तक्ता पलट के बाद भी बांगलादेश में हालात समहलने की बजाए और पिगड गए। हिंदूओं पर हमले हो रहे हैं, मंदिरों पर हमले हो रहे हैं, पूरु सेना अधिकारियों के घरों को जलाया जा रहा है, आंदोलन के नाम पर अब भी लूट हो रही है। रधान मंत्री मोधी ने बांगलादेश के अंतरिम सरकार के मुक्षया को बधाई देने के साथ भी, उन चुनोतियों से निपटने के लिए भी कहा, जिन चुनोतियों से बांगलादेश फिलहाल गुसर रहा है। पी-म ने एक्स पर पोश्ट के जरिये लिखा, प्रॉपसर मुहम्मद योनस को उनकी नई जिम्मेदारियां समालने पर, मेरी शुप कामना है, हम हिंदूओं और अन्य सभी अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा सुनिश्यत करते हुए, सामान्य अस्थिती में जल्द स जल्द वापसी की उम्मीद करते हैं, भारत, शान्ती, सुरक्षा और विकास के लिए दोनों तेशों के लोगों की साजह आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए बांगलादेश के साथ काम करने के लिए प्रतिबद्ध है, अंतरिम सरकार के मुक्षिया का पद समालने के बा वक्त हो गया इक बहुते चोटे से ब्रेक का खबरों का सिलसला लगातार चारी